रियाजी के बुन्यादी तसवुरार पहला तसवुर नंबर सूरज एक है ये है नंबर एक यानी वन ये दो आखे हैं एक और दो ये है नंबर दो यानी टू ये तीन दोस्त है एक दो और तीन ये है नंबर तीन यानी थ्री ये चार प्लेटे हैं एक दो तीन और चार ये है नंबर चार यानी फोर ये पांच आम हैं एक दो तीन चार और पांच ये है नमबर पांच यानि 5 ये छे गाड़ियां हैं एक, दो, तीन, चार, पांच और छे ये है नमबर छे यानि 6 ये साथ गोबारे हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और साथ ये है नमबर साथ यानि 7 ये आच दरख्थ हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और आठ ये है नमबर आठ यानि 8 ये नो सेब हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और नो ये है नमबर नो यानि 9 ये पांच बिल्लियां हैं एक बिल्ली करने चली शिकार, बाकी रह गई चार एक बिल्ली चली बजाने बीन, बाकी रह गई तीन तीन बिल्लियों में से एक गई सो, बाकी रह गई दो दो बिल्लियों में से एक चली खाने के, बाकी रह गई एक एक बिल्ली वापिस चली घर, बाकी बचा सिफर इस तरह हमने देखे नमबर शिपर से 9 तक दूसरा तसवर, रंगों की पहचान आस्मान का रंग कैसा है? इसका रंग नीला है, यानी ब्लू ये शिर्ट किस रंग की है? जी हाँ, नीले रंग की, यानी ब्लू ये एक अनार है, इसका रंग लाल है, यानी रेड ये फूल किस रंग का है? जी हाँ, लाल, यानी रेड ये एक आम है, इसका रंग पीला है, यानी येलो इस पतंग का क्या रंग है? जी हाँ, पीला, यानी येलो तो ये थी रंगों की पहचान नीला, जैसे आप देखते हैं सरक पर जाती नीले रंग की गाड़ी लाल, जैसे लाल रंग का लेटर बॉक्स पीला, जैसे पीले रंग का सूरज मुखी का फूल तीसरा तसवर, भारी और हलके की समझ अली पहले प्लास्टिक की कुरसी उठाने की कोशिश करेगा और इसने कुरसी उठा ली अब अली लक्री की कुरसी उठाने की कोशिश करेगा और वो इसे नहीं उठा पाया इस तरह आईशा ने इस एंट को आसानी से उठा लिया मगर ये बड़ा पत्थर ना उठा सकी इस से हमें मालूम हुआ कि प्लास्टिक की कुर्सी और एंट हलकी हैं जब के लकड़ी की कुर्सी और पत्थर भारी है हलकी चीज़ों को उठाना आसान है और भारी चीज़ों को उठाना मुश्किल तो ये थे रियाजी के चंद और तसवरात